नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। बड़ी खबर लेकर आए हैं गुजरात विधानसभा चुनाव को लेकर एक Breaking News निकल के आ रही है। बीजेपी उतनी भी मजबूत नहीं जितनी हवा है, congress को भी लग सकता है झटका। जानिए ओपिनियन पोल के क्या है नतीजे। जी हां दोस्तों, गुजरात विधानसभा चुनाव की लड़ाई दिन पर दिन दिलचस्प होती जा रही है। जैसे जैसे मतदान की तारीख नज़दीक आ रही है, ठीक वैसे वैसे ही राजनीतिक दलों के बीच चुनावी युद्ध तेज होता जा रहा है। इस बार के चुनाव इसलिए भी खास हैं क्योंकि दिल्ली और पंजाब में सरकार बना चुकी आम आदमी पार्टी भी गुजरात की धरती को फतेह करने की कोशिशों में लगी है। गुजरात विधानसभा चुनाव के लिए ओपिनियन पोल किया गया, जिसके नतीजों से बीजेपी को काफ़ी हद तक निराशा हाथ लगी है। पोल के नतीजों से बीजेपी में खलबली मच गई है। ओपिनियन पोल के मुताबिक गुजरात में बीजेपी को मात्र तिरपन से अड़सठ सीटें ही मिल सकती हैं। दोस्तों, बात करें तो congress पार्टी को बहत्तर से लेकर अठहत्तर सीटें मिल सकती हैं। वहीं आम आदमी पार्टी जो कि रेस में पीछे दिख रही थी, वह कुछ आगे निकलती हुई दिख रही है। आम आदमी पार्टी को बासठ से लेकर पैंसठ सीटें तक मिल सकती हैं। देख सकते हैं सीधे तौर पर बीजेपी के वोट प्रतिशत पर आम आदमी पार्टी हाथ साफ करती हुई दिख रही है। ये बड़ी खबर Breaking News दोस्तों इस समय की निकल के आ रही थी। गुजरात विधानसभा ओपिनियन पोल आप तक पहुंचाया है। खबर को लेकर अपनी राय जरूर बताइए। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।